Mehendi ceremony. So friends, Bagga मामा ने अभी एक घंटा पहले डाला है वीडियो Mehendi ceremony का, जिसमें बहुत कुछ है और साथ साथ भैया आज हम अंकुश के वीडियो की भी बात करेंगे, ठीक है। Mehendi ceremony का तो मैं एक सेपरेट वीडियो डालूँगी, लेकिन अभी इस वीडियो में मैं ज़्यादा अंकुश ने जो डाला है Criminal Ankush हियरिंग छः बारह दो हज़ार तेईस। तो आप लोगों को जैसा कि पता है कि कल थी छः तारीख और आज है सात, मतलब आज है शादी बग्गा और आंचल की, है ना। तो कल अंकुश का जो वीडियो आया, कल ये इनकी केस हियरिंग थी तो उसके बारे में उसने बताया, लेकिन ये जब Criminal Ankush लिखा हुआ था तो ये सोच के मुझे भी लगा, फिर मैं गई वीडियो में और मैंने देखा और क्या क्या बताया उसमें, मतलब झूठे लोगों की पोल खोली गई है और क्रिमिनल बना दिया गया है अंकुश को। मतलब जो केस था कि बच्चे को किडनैप करना चाहता है, हाँ सामने से गुजर गया तो उसका मतलब वो किडनैपिंग, और ये जो किडनैपिंग का केस है ये आ जाता है क्रिमिनल केस में। बहुत सारी चीज़ें और जो चीज़ें होती हैं, काफ़ी नॉलेज हो चुकी है। देखिए जब बंदा इन सब चीज़ों में पढ़ता है तो बहुत सारी चीज़ें खुद भी अपने लेवल पे कोशिश करता है, है ना, समझ आती है उसे, तो वो काफ़ी चीज़ें एक्सप्लेन करी है। लेकिन जो सच्चा बंदा होता है वो, अ, कहते हैं ना, अ-, हमेशा डटा रहता है और चलता रहता है और कभी ना कभी उसको इंसाफ मिल ही जाता है। तो आज काफ़ी चीज़ें उन्होंने बताई, लेकिन Mehendi ceremony का थोड़ा बहुत हम बता देते हैं। भैया आंचल ने शुरुआत करी है, आंचल बहुत प्यारी लग रही है, बहुत सुंदर ग्रीन ड्रेस पहनी हुई थी और जो मैंने कल आपको शॉर्ट्स वगैरह भी दिखा दिए थे, उसने इंस्टाग्राम पे थोड़े डाली थी, बहुत प्यारी लग रही थी। और आज मेरे मेहंदी लगेगी और सब आ चुकी हैं, कज़न्स वगैरह पूरे घर में रौनकें हैं, रिश्तेदार भी आ चुके हैं। बाकी, अ, मेरा भाई लेने गया मेहंदी आर्टिस्ट को, मेहंदी लग चुकी है। फिर बहनें चिढ़ा रही हैं कि ये तो हम लोग तो चाहते थे कि तू चली जाए, चल जा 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 जा। फिर मम्मी लोग सब इनके तेल रख रहे हैं, अ, पिंक कलर का दुपट्टा रख के, और हल्दी वगैरह चढ़ी है, शायद तीन बार चढ़ेगी। सिस्टर्स के साथ बहुत अच्छा लग रहा है। उधर अगर हम बग्गा की बात करें तो उनके घर में मेरे रिलेटिव आ चुके हैं, चार बुआ जी फूफा जी उनको दिखाया जा रहा है, और, अ, रिलेटिव्स के नाम पे बुआ जी फूफा जी ही दिखाए हैं और तो कोई नहीं। और बग-, वो जिज्जा जी, भैया जिज्जा जी सबसे जब रूम में बैठे थे हंसते हुए दिख रहे हैं चश्मा लगा के। ताऊ जी और बिंटा मामा, हाँ जैसे कल मैंने कहा था नान का मेल कल ही हो गया, वो हो सकता है सेपरेट वीडियो है, अभी मेहंदी गई है तो उसमें बिंटा मामा दिख रहे हैं। बाकी चंबा वाली सिस्टर को दिखाया गया है, मेहंदी लग रही है मम्मी जी के, छुटकन्नी के, बड़कन्नी के सब लगा रहे हैं। अब मेहंदी दिखा रहे हैं तो मम्मी से कह रहे हैं मम्मी मेहंदी के डिज़ाइन दिखाओ, इस पे आप आंचल दीपक लिखवा लो। उधर मैं जो चंबा वाली सिस्टर है उनसे इंट्रोड्यूस करवा रही थी कि ये आ चुकी हैं, मैं अपने हाथ पे क्या बनवाऊँ, तो वो कह रही थी कि आंचल का दूल्हा लिखवा लो एक तरफ फूल। भाई बग्गा मामा ने कोई सरप्राइज डिज़ाइन बनवाया, वो शादी वाले दिन स्टेज पे रिवील मैं करूँगा, अभी नहीं रिवील करूँगा। मतलब इसमें भी सस्पेंस, मेहंदी के डिज़ाइन में भी सस्पेंस सोचिए। बाकी जो ताया जी और सॉरी जो बुआ जी और फूफा जी आए हैं, उनका वेलकम तो जिस तरह से इन लोगों ने बोला था कि हम आरती करके सबका वेलकम करेगा, ऐसा तो कुछ दिखा नहीं, लेकिन हाँ मम्मी जी बड़ा इमोशनल थी, ठीक है, गले वले मिले हैं, लेकिन उनका ठहरने का इंतज़ाम हमने ताऊ जी क्या करा दिया है, भाई अपने घर पे क्यों नहीं कराया, तुम्हारे घर में और रिश्तेदार है कौन? हाँ मतलब जिज्जी कह रही थी कि अब ऊपर भी बन चुका है, नीचे भी बन चुका है, ताया जी क्या उनका इंतज़ाम करा दिया है है ना? मतलब ये सोच के थोड़ा अजीब लगा, ठीक है, घर की बेटी, और एक सीन लिया जिसमें सब बैठे हुए हैं, ता बुआ जी, फूफा जी उधर, जिज्जा जी, बड़कन्ने जिज्जा जी इधर, पिंटा मामा, तो इस तरह से बाकी एक सेपरेट वीडियो हम लाएँगे अच्छा सा, ठीक है। मेहंदी मेहंदी के नाम पे अब बीच में इन लोगों ने मर्ज किया है, उधर डांस हो रहा है, रौनकें लगी है, कुछ कुछ क्लिप्स उधर की, कुछ कुछ क्लिप्स इधर की, वो एक सेपरेट वीडियो आएगा गाइस, ठीक है। बाकी हाँ, Criminal Ankush, इसके इनके वीडियो की अगर बात करें तो सुबह के नौ बज गए, उस तरह से स्टार्टिंग हुई है। आज एडवोकेट का फ़ोन आ चुका है क्योंकि आज कोर्ट हियरिंग है, इनको जाना था, और आज थी एसडीएम वाली कोर्ट हियरिंग। अच्छा, इन्होंने स्पेक्स वगैरह क्लीन किए हैं कि इन स्पेक्स को क्लीन कर देता हूँ, जैसे मैं अपनी हाइजीन का ध्यान रखता हूँ वैसे ही मैं इनको भी क्लीन करके, हमें हमेशा अपने स्पेक्स वगैरह भी क्लीन करने चाहिए क्योंकि आईज़ होती हैं, है ना, अगर गंदे स्पेक्स से आईज़ पे भी स्ट्रेस पड़ता है। मम्मी के भी मैं कर देता हूँ, तो अच्छे से उन्होंने उसको किसी उस स्प्रे से क्लीन किया है। मम्मी ने मेहंदी लगा रखी है बालों में, फ्रिज आज क्लीन करना है, सारा सामान निकाला हुआ है, आ, जो एप्पल मटर टमाटर जो मम्मी ने लिया था वो भी दिखा रखा है। मतलब जाने से पहले सब कुछ दिखा रहे थे, खाना खा लिया है, अब निकलते हैं। और मम्मी से पूछ रहा था, मम्मी तुमने किस खुशी में लगाई है हाँ <laughs> मेहंदी, शादी का इनविटेशन तो आया नहीं कहीं से, मतलब मम्मी जी को बोलते हुए जा रहा था। खैर एक स्क्विरल दिखाई है, स्क्विरल बड़ी अच्छी लगती है, शायद इसको कट्टो बोलते हैं ये लोग। फिर गाड़ी से आए हैं और ज़बरदस्त एक एक्सीडेंट बीच में हुआ है तो वो दिखा रहे हैं। और हम लोग एसडीएम कोर्ट गए थे, फिर इन्होंने बताया कि फ़िलहाल अब मुझे बारह को फिर से यहाँ पे आना है, बिलासपुर होते हुए यहाँ से जाऊँगा। खैर वहाँ पे ये गए थे एसडीएम कोर्ट, लेकिन आज वो जो थे वो प्रेजेंट ही नहीं थे, ठीक है, क्योंकि वो ट्रेनिंग पे गए हुए थे, तो इस वजह से इनको वापस आना पड़ा। और फिर बारह तारीख को शायद फिर से हियरिंग है, तो कह रहे थे बिलासपुर होते हुए से। फिर पीछे इन्होंने आंटी जी को भी बिठा लिया, कोई आंटी जी थी और उनका बेटा था, उनको भी जाना था आगे, तो मैं वहाँ पे छोड़ दूँगा। इनको कैंची धाम तक जाना है, सोशल वर्क भी करते रहेंगे साथ साथ, भैया सबकी हेल्प भी करो, मेरा तो काम हो ही रहा है। फिर ये लोग आज हियरिंग अटेंड करी है, बारह बारह को फिर से आज जाना है। मैं बिलासपुर आते हुए हियरिंग भी अटेंड कर लूँगा। अभी चाय पी रहा हूँ, किसी रेस्टोरेंट में बैठ के चाय वगैरह पी गई है। हियरिंग से पहले मुझको बहुत होमवर्क वगैरह भी करना पड़ता है। हियरिंग एक दिन की होती है, लेकिन दो तीन दिन पहले प्रिपेयर होना पड़ता है। मतलब हियरिंग का ये नहीं होता कि सिर्फ उसके पहले बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, प्रिपरेशन, बाकी कोई तो गया लेकिन कोई तो भैया गया ही नहीं सामने वाला, हाँ वो कभी जाता नहीं, लेकिन हाँ उसको न्याय ज़रूर चाहिए होता है, हक की लड़ाई, न्याय की लड़ाई। खैर उसने तो यही बोल दिया होगा कि घर में शादी है।
मैं टाइमली एक अच्छे सिटीजन होने के नाते अच्छे से फॉलो करता हूँ। हम सब अपने वीडियो के थ्रू मैसेज देते हैं। मैं अपनी वीडियो के थ्रू यही मैसेज देता हूँ कि टाइम पे हर चीज़ मैं जाता भी हूँ, पहुँचता भी हूँ। अब शाम को साढ़े सात बजे ही फाइनली घर पहुँच चुके हैं। मम्मी खा रही हैं गाजर मटर आलू की सब्ज़ी। मम्मी किचन में दोबारा खाने, खाना बना रही है। मम्मी ने फ्रेश रोटी बनाई है मेरे लिए। उससे पहले मम्मी बासी रोटी बना रही थी तो मम्मी आप शुगर की पेशेंट हो, आप मत बनाओ, बस थोड़े फुलके ही बनाना। मम्मी ने हियरिंग का पूछा, भाई क्या हुआ हियरिंग का तो बताओ। तब अंकुश ने बहुत सारी चीज़ें फिर बताना शुरू किया कि आज छः तारीख थी और आज मेरी हियरिंग थी कोर्ट में, बट एसडीएम सर नहीं आए थे, वो ट्रेनिंग पे आ, उनकी ट्रेनिंग थी। तो मम्मी ने कहा भैया कम से कम पहले बता तो देते, आदमी इतनी दूर जाता है। तो अंकुश ने तब बताया कि मम्मी आज ही मुझे पता चला कि क्रिमिनल केस है, ये वाला क्रिमिनल केस होता है, आज मुझको पता चला। मतलब भैया घर के सामने से गुजर गया, ठीक है, अपने दोस्त अपने रिश्तेदार के घर जा रहा था और साथ में सौरभ, दोनों पे लग गया क्रिमिनल केस। मतलब सोचिए कितने अच्छे से इन लोगों ने ना षड्यंत्र रचा है कि नहीं क्रिमिनल केस में आता है ये, तभी अंकुश ने ये टाइटल लगाया था। सोचिए मतलब एक आदमी को परेशान करने के लिए कि केस पे केस लगाओ, वो तो मेंटली हैरस हो ही जाएगा। आज बस राउंड लगा लिया, कुछ नहीं हुआ। बच्चे का उठाने की कोशिश करी, मतलब ये होता है कि बच्चे को उठाने की कोशिश करी, भैया मैं तो कहती हूँ कि वहाँ पे कोई फुटेज कैमरा इनके घर लगा हुआ है तो वो निकलवा के फुटेज चेक कर सकते हैं कि कितनी बच्चे को उठाने की कोशिश करी, किडनैपिंग करी या क्रिमिनल में, ये सब क्रिमिनल में आता है। जितना मैंने स्टडी किया हुआ है कि फादर पे, लेकिन मैं ये सोच रही थी कि फादर का तो राइट होता है बच्चे पे, फादर पे तुम ये केस कर ही नहीं सकते हो, नहीं बनता है, क्योंकि फादर के पास उसके राइट्स होते हैं बच्चे के। मुकदमा तो नहीं बनता है, लेकिन एक टाइम आने पे वो खारिज हो जाएगा, वार्निंग दी जाएगी अगर अपने पीस शांति भंग की है तो बॉन्ड मुझे भरना पड़ेगा। भैया शांति अगर भंग करी है तो मैं बॉन्ड भरूंगा और साथ में दोनों पार्टीज को भरना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि छुटकन्नी बच जाएगी उसको भी बॉन्ड भरना पड़ेगा। ताली एक हाथ से तो बचती नहीं है, अगर आपने कुछ एक्ट किया तभी तो मैंने दूसरे ने किया होगा। काफ़ी कुछ चीज़ें मुझको समझने को मिल रही हैं। स्वारघाट में भी एक कंप्लेंट हो रखी है भाई साहब, वहाँ पे जाके भी आया हूँ और आरटीआई मैंने डाली हुई थी, कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो भी कलेक्ट करने थे आते टाइम, वो भी मैं सब लेके आ गया। तो देखिए आदमी लगा पड़ा है, मतलब एक की लाइफ में बैंड बाजा बाराती दिख रहे हैं और एक की लाइफ में डॉक्यूमेंट्स, कोर्ट कचहरी, पुलिस, ट्रैवल, है ना। हम सच बोलते हैं, झूठ नहीं बोलते। आजकल मेरी लाइफ में बैंड बाजा बारात नहीं, कोर्ट कचहरी, एडवोकेट, पुलिस, ट्रैवल है। इन चीज़ों को अच्छे से फेस करो अगर आप सच्चे हो तो। फिर सौरभ का बताया कि सौरभ के लिए भी उन्होंने पूछा था, क्योंकि सौरभ भी भैया साथ में बैठ के गए थे घर के सामने से, तो जिज्जी ने सौरभ अपने सगी मौसी के लड़के पे भी कंप्लेंट कर दी है। वहाँ हियरिंग की अटेंडेंस लगती है, हमारी भी लगी है, एडवोकेट भी साथ थे। खैर सौरभ के बारे में पूछा था तो मैंने बोला उसका एक्सीडेंट हुआ है, वो कह रहे थे उसका कुछ अभी थोड़े दिन पहले एक्सीडेंट हुआ है छोटा मोटा, तो जल्दी ठीक हो जाएगा, छोटी मोटी चोट उसके लग चुकी थी।
बारह बारह का एडवोकेट भी चलेंगे साथ में। भाई बारह तारीख को अब नेक्स्ट है, जिसमें सिद्धार्थ से मिलने वाला है। तो इसमें मेरे साथ मेरे एडवोकेट भी चलेंगे। बहुत हो गया इस बार। भैया, इस बार तो एडवोकेट को भी साथ लेके जाएँगे कि कोई वहाँ से षड्यंत्र सामने वाली साइड से कोई प्लानिंग प्लॉटिंग बन रही हो तो एडवोकेट तो होंगे मेरे साथ में। पिछली बार अपने एडवोकेट नहीं ले गए थे। छुटकन्नी जिज्जी लाई थी, बस एक ही बार बच्चे को मिला है, सोचिए राइट्स मिल चुके हैं, लेकिन फिर भी वो बच्चे से मिल नहीं पा रहा है। मैं ये व्लॉग में बताने के ये रीज़न है कि आप अगर इन सब में हो तो अगर आप सच्चे हो तो घबराओ मत, ठीक है? अच्छे से डील करो और न्याय प्रणाली हमारे लिए है, अगर सच्चे हो तो फेस करो अच्छे से, डरने की ज़रूरत नहीं है। भैया लोग हमेशा डर जाते हैं कि इन चीज़ों में कौन पढ़े, कानून, है ना? आ, लेकिन नहीं, अगर आप सच्चे हो तो बिल्कुल अच्छे से केस लड़ो, डरने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ें लोग डरते हैं, अगर आप सच्चे हो तो अच्छे से फेस करो, मज़बूत बने रहो। हम सच्चे हैं इसलिए मैं टाइमली जाता हूँ, और जो झूठे होते हैं वो तो ना जाते हैं ना पहुँचते हैं, वो बस सामने वाले को हैरस करने के लिए ये चीज़ें करते हैं। भाई सामने वाले को बस हैरस करने के लिए, वो खुद पहुँचेंगे भी नहीं, लेकिन सामने वाले को हम खुद वेडिंग एंजॉय कर रहे हैं, तू लगा रहे केस में। और कभी कभी भैया जब चीज़ें उल्टी भी हो जाती हैं, हाँ, अगर एंटी पार्टी को याद आता है कि मैंने गलत कर दिया, आपको लड़ना है, डरना नहीं है भैया। ये सब चीज़ें फिर बाद में भुगतते भी हैं, है ना, फिर फाइन लगता है। और अभी वीडियो एडिट करूँगा, आज कंचन का भी फ़ोन लाना था, उसका भी फ़ोन आया था। आजकल यही चीज़ें दिमाग में घूमती हैं, मतलब सपने में भी बस ये केस केस ही चल रहा है। बारह बारह को है अब हियरिंग, और अब आपको प्रॉपर you know prepare होना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब चीज़ों का इंतज़ाम करना पड़ता है, ये फॉर्म कलेक्ट करना, वो फॉर्म कलेक्ट करना। मेरी लाइफ में बस इन्हीं चीज़ों मेरी लाइफ में बस इन्हीं चीज़ों में लगी लगा हुआ हूँ। टाइम कैसे निकल रहा है मुझे पता ही नहीं चल रहा। हमने दो साल कंप्लीट कर लिए, सोचिए। तभी लोग कहते हैं ना कि कानून, हॉस्पिटल, पुलिस थाने, इनके चक्कर, मतलब अदालत के चक्कर किसी को ना लगाने पड़े, क्योंकि इस पर तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख निकलती रहती है। सामने वाले ने तो हैरस करने के लिए कंप्लेंट्स लगा दी हैं, केसेस कर दिए हैं। खैर खाना खाते, गाजर मटर आलू की सब्ज़ी है, घर का खाना बेस्ट होता है। मैंने लाइफ में बहुत सी बातें सीखी हैं जब आपके कोई कंप्लेंट करता है तो अंकुश ने बहुत सारी चीज़ें जो उनको लाइफ ने सिखाई है, और देखिए अपने एक्सपीरियंस से भी इधर उधर जाके बहुत सारी चीज़ें समझ आ जाती हैं कि जब आपके कोई कंप्लेंट करता है तो आप मत डरो, उन चीज़ों को अच्छे से फेस करो भाई। और अगर मैं किसी के खिलाफ झूठी कंप्लेंट कर दूं तो पुलिस वाले के पास राइट्स होते हैं, वेरीफाई करेगा, और धारा 182 लगेगा, छः महीने की सज़ा और एक हज़ार का जुर्माना है पनिशमेंट। मतलब झूठा केस अगर छुटकन्नी देख लो, तुमने झूठा केस किया हुआ है तो आने वाले टाइम पे तुम्हें एक हज़ार का जुर्माना और छः महीने की सज़ा भी हो सकती है। जिसके ऊपर झूठी कंप्लेंट होती है वो भी एक सौ वन सिक्स लगा सकता है, वो अगर सही पाया जाता है तो पुलिस के ऊपर भी एक्शन ले सकता है। ओहो हो हो मेरे ऊपर झूठा मुकदमा लगाया तो 166 आप भी लगा सकते हो, या सब मैंने सीखा है। मैं लिजिटेशन में पढ़ गया, मैं तो आराम से अपनी ज़िंदगी जीना चाहता था, लॉ पढ़ना चाहता था, लेकिन चलो अब मुझे काफ़ी चीज़ें पता चल गई हैं। बहुत कुछ अब मैं सीख चुका हूँ, जैसे सीखता हूँ आप लोगों को जागरूक करता हूँ। जिसके ऊपर गलत मुकदमा होता है वो पुलिस पे केस और सेकेंड पार्टी पे डिफॉमेशन का केस कर सकता है। तो देख लीजिए भाई हम्म फाइन भी लग सकता है, छः महीने की सज़ा भी लग सकती है, और अगर मेरे ऊपर झूठा केस हुआ तो मैं तुम्हें डिफॉमेशन का भी केस कर सकता हूँ सामने वाली पार्टी पे। क्रिमिनल केस में भैया आपको सज़ा होती है, दो तरह के केसेस होते हैं शायद, सिविल केसेस और क्रिमिनल केसेस का इन्होंने बताया। अगर आपने क्रिमिनल केस में मतलब जैसे मर्डर किया है, कुछ गलत किया है, मारपीट करी है, किडनैप किया है, हम्म, जिन्हें क्रिमिनल केस में डाल दिया अंकुश मतलब क्रिमिनल बन गए हैं, सोचिए। मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स जो होते हैं वो सिविल केसेस में आते हैं। लड़की अगर धारा लगाती है 498 ए, जैसे मैरिटल रेप वगैरह लगाती है, भाई मतलब बहुत सारी चीज़ें जो इनको अब होती हैं, अब काफ़ी चीज़ों की अब नॉलेज होगी, तो उन्होंने अपनी थोड़ी सी नॉलेज शेयर करी है कि इन चीज़ों को बहुत सोच समझ के ही लगाना चाहिए, क्योंकि अगर उल्टा पड़ जाए तो दस लाख का जुर्माना और सज़ा भी हो जाता है। तो मैं बारह तारीख को फिर से जाना है अंकुश को, है ना, तो चाइल्ड इस बार वो विजिटेशन वाला है, मिलने के बाद भी बच्चे से नहीं मिल पा रहा हूँ। सोचिए विजिटेशन राइट्स मिल चुके हैं, उसके बाद भी बच्चे से नहीं मिल पा रहा हूँ। कभी बता दिया जाता है कि घर में भैया कोई इंपॉर्टेंट फंक्शन है, कभी बोल दिया जाता है बीमार है। अब देखिए क्या होता है बारह तारीख को। इस बार तो एडवोकेट भी साथ में जाएंगे, इस बार मेरे एडवोकेट भी जाएंगे और देखते हैं क्या होता है। तो बहुत सारी चीज़ें, झूठा केस ठीक है कर दिया जाता है, कौन सी जो औरतें होती हैं वो क्या क्या झूठे केसेस बनवाती हैं, फिर पुलिस वालों पे भी एक्शन ले सकता हूँ, डिफेमेशन केस भी कर सकता हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। और लास्ट में फिर कहते हैं कि मुझे मम्मी का चेकअप कराने के लिए भी मम्मी को लेकर जाना है हॉस्पिटल। तो कुछ इस प्रकार से इनका Video था। देखिए एक तरफ चल रही है शादी, आज तो शादी ही है, सात तारीख है, और एक तरफ एक जो इंसान है वो कोर्ट के चक्कर काट रहा है। पूरे दिसंबर में मेरे ख्याल से कितनी सारी डेट्स हैं, है ना, मतलब वो अपने बच्चे से अभी तक मिल नहीं पाया। विजिटेशन राइट्स का भी ये लोग मतलब क्या ही कर रहे हैं। तो अब देखते हैं बारह तारीख को क्या होता है। बाकी लाइफ बहुत कल सोच के देख के बड़ा वो लग रहा था कि कैसी लाइफ हो चुकी है एक आदमी की, वो उसको सपने में भी सोची ये सब चीज़ें आ रही हैं। और वहाँ पे भैया रिश्तेदारों के नाम पे सिर्फ एक दो लोग और दिखे हैं, बुआ जी, फूफा जी और बिंटा मामा आ चुके हैं। तो नानका मेल में सिर्फ एक मामा ही आए हैं, हम्म, मतलब ना मौसी दिख रही है ना बड़कन्ने मामा जी दिख रहे हैं। क्या बात है, यही थे रिश्तेदार जो तुम्हारे आने थे, उनको भी ताऊ जी के घर पे भैया उनका सेटअप लगा दिया, वहाँ पे वो रुके हुए हैं। अपनी Mehendi छुपा ली गई है कि मैं आपको नेक्स्ट Video में दिखाऊंगा बग्गा मामा। बाकी छुटकन्नी बड़कन्नी भी लगा रही थी, मम्मी जी ताई जी सब Mehendi लगवा रहे थे। उधर चंबा वाली सिस्टर आ गई, I think उनकी मम्मी भी थी, तो कह रहे थे अब चंबा नहीं अब ये शिमला में रहते हैं। तो कुल मिला के ये दिखाया गया। बट आंचल की ड्रेस Mehendi में बहुत अच्छी लग रही थी, झुमके पहने हैं Mehendi, और उनके घर में प्रॉपर जो तेल होता है, तेल रसम और Mehendi हल्दी लग रही है, गाल पे लगाई है, और बहुत पिंक दुपट्टा ऊपर रख के मतलब प्रॉपर रिचुअल्स के साथ हर चीज़ हो रही है है ना? तो अच्छा लगा और congratulation once again to both of you आज है इनकी शादी। तो चलिए, थोड़ा सा मैंने बता दिया Mehendi ceremony का एक और Video लाने की कोशिश करूँगी। बाकी यस अंकुश बन गए क्रिमिनल अरे दैया अरे दैया। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Bye bye.